हेलो नमस्कार dear student, welcome to success career. आज के इस वीडियो में आप लोग देखने वाले हैं DRDO CEPTAM ten की जो एग्जामिनेशन हो रहा है, ठीक है, उसकी एग्जाम एनालिसिस को लेकर आ गया हूं। आज के पेपर में कैसा क्वेश्चन आया था, क्या क्या पूछा गया था, सोलह मार्च दो हज़ार तेईस फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन मेरे पास जो भी कैंडिडेट भेजे हैं उन सभी को मैं यहाँ पे सॉल्व कराने वाला हूँ, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए मैंने इसका पीडीएफ बना रखा है, आप चाहें तो पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम चैनल से। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, ठीक है, वहां से आप लोग इस पीडीएफ को भी डाउनलोड कर लीजिएगा। चलिए हम लोग सबसे पहले देखिए यहाँ पे जो जो क्वेश्चन पूछा गया था उसकी आंसर देखेंगे और साथ में और आने वाले अपकमिंग एग्जाम के लिए क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं वो भी मैं कराने वाला हूँ। जैसा कि मैं आप लोगों को बताया था कि विटामिन से क्वेश्चन बने, आप लोग पढ़ लीजिए, ठीक है। फिर उसके बाद नदी के किनारे बसे देश राज्य हैं, सॉरी नदियों के किनारे बसे जो शहर है उनको मैंने ऑलरेडी डिटेल से पूरा करवाया, उनसे भी हर शिफ्ट में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, वो कर लीजिएगा, ठीक है। फिर उसके बाद दिवस से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं तो उसको भी मैंने करवा दिया, एनालिसिस के माध्यम से ही करवा देता है हमने, तो आप लोग पूरा बने रहिएगा, इसमें भी हम एक्स्ट्रा चीज़ों को जानेंगे। चलिए सबसे पहले यहाँ पे जो क्वेश्चन आया है वो देख लीजिए। तो पहला क्वेश्चन है यहाँ पे विटामिन से क्वेश्चन आया है कि आंवला में कौन सा अम्ल पाया जाता है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले आंवला में कौन सा अम्ल पाया जाता है, तो याद रखिएगा सबसे आंवले की जो मुख्य स्रोत है वो है विटामिन सी, ठीक है। आंवले का मुख्य स्रोत विटामिन सी है और इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो है यहाँ पे साइट्रिक एसिड ना होके, ठीक है, क्या होगा, एस्कॉर्बिक एसिड। क्या होगा, एस्कॉर्बिक एसिड। यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ एस्कॉर्बिक एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक है, जो कि महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, एस्कॉर्बिक एसिड। यहाँ पे आंसर गलत दिया गया था कैंडिडेट के द्वारा ही, लेकिन मैंने बस उसको कॉपी पेस्ट कर दिया था। तो याद रखिएगा आंवले में कौन सा अम्ल पाया जाता है, एस्कॉर्बिक एसिड। चलिए तो अब कल के क्वेश्चन जो आया था विटामिन ए का रासायनिक नाम पूछा था, तो मैंने बताया था आपको रेटिनॉल, और मैंने सारी चीज़ें विटामिन से रिलेटेड कल चीज़ें बताई थी। चलिए आज भी मैं बता दे रहा हूँ इसे, क्योंकि विटामिन से क्वेश्चन बन रहे हैं तो आप इसको पूरा ध्यान से देखिएगा। चलिए मैं यहाँ पे क्या कर दे रहा हूँ, यहीं पे मैं बता दे रहा हूँ, यहाँ पे देख लीजिएगा पूरा गौर से आप लोग देखिएगा। मैं यहाँ पे जो हाँ यहाँ पे बिल्कुल अच्छा से समझा दूंगा। सबसे पहले देखिए आप विटामिन ए, ए का नाम क्या है, रेटिनॉल। क्या नाम है, रेटिनॉल। और इसकी कमी से कौन सा रोग होता है, रेटिनॉल रतौंधी रोग होता है विटामिन ए की कमी से। फिर उसके बाद विटामिन बी, तो बी में कई सारे यहाँ पे नाम है, जैसे बी सिक्स हो गया, बी फाइव हो गया, बी थ्री हो गया, बी टू हो गया, बी वन। तो यहाँ पे मैं बी वन की मुख्य रूप से बात करूंगा। बी विटामिन बी वन का नाम थायमिन है, ठीक है, क्या है, थायमिन। अब विटामिन बी वन से क्या क्या रोग होता है, तो बेरी बेरी, यानी कि थायमिन से बेरी बेरी रोग होता है, बेरी बेरी, ये दो बार कर लीजिएगा। रेटिनॉल किसको, विटामिन ए का नाम है, विटामिन बी वन का थायमिन, बेरी बेरी रोग होता है। रेटिनॉल से रतौंधी रोग होता है। उसके बाद विटामिन सी का नाम क्या है, एस्कॉर्बिक एसिड, जो अभी मैंने बताया है, इससे क्वेश्चन पूछ दिया। तो आने वाले एग्जाम में किसी से भी पूछ सकता है, vitamin A B C D किसी से भी। एस्कॉर्बिक एसिड, रासायनिक नाम क्या है, एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक है, ये याद रखिएगा। उसके बाद विटामिन विटामिन डी का रासायनिक नाम आपको याद रखना है, क्योंकि इससे भी अगला क्वेश्चन पूछ सकता है, तो इसको याद रखिएगा, कैल्सीफेरॉल, कैल्सी कैल्सीफेरॉल कैल्सीफेरॉल, ये याद रखिएगा। फिर विटामिन ई से भी क्वेश्चन पूछ सकता है। कैल्सीफेरॉल के बाद क्या होता है, ये इसका विटामिन ई का क्या नाम होता है, टेकोफेरॉल, टेकेफेरॉल, ठीक है, ये याद रखिएगा। ये हो गया vitamin A B C D आपने पढ़ लिया। उसके बाद विटामिन के से पूछ सकता है, विटामिन के का क्या नाम है, तो इसको हम लोग बोलते हैं फिलोक्विनान, फिलोक फिलोक्विनान, ये याद रखिएगा, फिलोक्विनान। विटामिन के को क्या कहते हैं, फिलोक्विनान, तो ये आपको याद रखना है। चलिए रेटिनॉल यानी विटामिन ए, जैसे आंवला का पूछ दिया ना, तो आंवला सबसे ज़्यादा किसमें पाया जाता है, विटामिन सी को। अब यहाँ पे देखिए स्रोत अगर मानेंगे, जैसे मान लीजिए पूछ दे रहा है, तो अगर गाजर से पूछ देगा कि गाजर में क्या पाया जाता है, तो गाजर में विटामिन ए पाया जाता है, याद रखिएगा। गाजर हो गया, उसके बाद दूध हो गया, अंडा हो गया, फल, विटामिन ए पाया जाता है। बी वन किस में पाया जाता है, मैं यहाँ पे बता दूँ तो मूंगफली हो गया, आलू सब्जी हो गई, ये याद रखिएगा बी वन में पाया जाता है। उसके बाद विटामिन सी आता है। विटामिन सी में मुख्य रूप से क्या अभी हमने पढ़ा है ना, अभी आंवला पूछा था, तो आंवले में पाया जाता है, ठीक। मैं इसको मिटा दे रहा हूँ, यहाँ से मैं अच्छे से बना दे रहा हूँ। विटामिन सी को मैंने क्या बताया था अभी आप लोगों को, एस्कॉर्बिक एसिड बना बताया था। अब देखिए इसमें आंवला पाया जाता है, आंवला, नींबू अगर आ गया होता तो नींबू में भी एस्कॉर्बिक एसिड ही पाया जाता है। फिर आ, उसके बाद संतरा हो गया, संतरा में भी विटामिन सी पाया जाता है, तो यहाँ पे मैं संतरा लिख दे रहा हूँ, संतरा। उसके बाद उसके अलावा नारंगी हो गया, तो नारंगी में भी पाया जाता है, ये याद रखिएगा। विटामिन सी किस में किस में पाया गया। उसके बाद अगर बात करें विटामिन डी किस में पाया जाता है, तो विटामिन डी इसको बोलते क्या है, इसको बोलते हैं कैल्सीफेरॉल, और ये सूर्य की प्रकाश में विटामिन डी मिलता है, सूर्य प्रकाश, ठीक है, सूर्य की प्रकाश में विटामिन डी मिलता है। अंडा दूध में भी विटामिन डी प्रचुर मात्रा में थोड़ा बहुत मिलता है। अब आइए विटामिन ई के, विटामिन ई को क्या बोलते हैं वो याद रखिएगा, तो इसको हम लोग बोलते थे टेकोफेरॉल, आप लोग याद करिएगा टेकोफेरॉल। चलिए तो अब विटामिन ई का स्रोत क्या है, तो हरी सब्जियां हो गई, विटामिन ई मिलती है हरी सब्जी।
ठीक है, हरी सब्जी। उसके बाद क्या मिलता है, हरी सब्जी के बाद मक्खन दूध में भी मिलता है। विटामिन ई की कमी से कौन सा रोग होता है, तो याद रखिएगा जनन शक्ति कम हो जाती है, ये याद रखिएगा। मक्खन वगैरह हो गया, दूध हो गया, इसमें ई में पाया जाता है। उसके बाद ई के बाद आ जाइए विटामिन के। विटामिन के को मैंने क्या बताया था, विटामिन के को के, के क्या बोलते हैं, तो इसे बोलते हैं फिलोक्विनान, फिलोक्विनान। अब देखिए फिलोक्विनान, विटामिन की के की कमी से फिलोक्विनान, विटामिन के की कमी से कौन सा रोग होता है, तो याद रखिएगा रक्त का थक्का नहीं बनता है। क्या नहीं बनता है, रक्त का थक्का नहीं बनता है। और विटामिन के किस में पाया जाता है, तो प्रचुर मात्रा में टमाटर में पाया जाता है विटामिन के, हरी सब्जियों में पाया जाता है, हरी सब्जियों में, और उसके बाद दूध में, इसमें पाया जाता है। तो देखिए विटामिन से क्वेश्चन बन सकता है। क्वेश्चन अब चलिए कैसे बनाए, अभी आपने देखा कि आंवले की कमी से कौन आंवला कौन सा अम्ल पाया जाता है, तो साइट्रिक अम्ल पाया जाता है आंवले में। अब देखिए विटामिन सी अगर पूछ देता है आंवले में कौन सा विटामिन पाया जाता है, तो विटामिन सी पाया जाता है, ये आंसर हो सकता है। चलिए अगर विटामिन से और क्वेश्चन मैंने इतना करा दिया, अगर मान लीजिए क्वेश्चन कुछ मैं बता दूं आप लोगों को कैसे कैसे विटामिन से क्वेश्चन पूछ सकता है, तो देखिए पूछ सकता है विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है, तो विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है, एस्कॉर्बिक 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 एसिड, ठीक है, एस्कॉर्बिक एसिड जो कि आंवला में पाया जाता है। अब देखिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन देखिएगा, दिया है इंटरफियर की स्पेलिंग, तो इंटरफियर की स्पेलिंग क्या होगा, I N T E R F E R E, interfere, interfere का ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, वर्ल्ड हैप्पीनेस डे प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है, तो बीस मार्च को, प्रत्येक वर्ष बीस मार्च को वर्ल्ड हैप्पीनेस डे मनाया जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, ओजोन दिवस। देखिए मैंने बताया था ना आपको दिवस से क्वेश्चन पूछ रहा है, मैंने जो ऑलरेडी एनालिसिस आप डेली देखते होंगे तो आपको पता होगा, मैंने एनालिसिस भी पूरा अच्छे से करवाया, जैसे मैंने विटामिन को करवाया, उसके बाद नदी और नदी के किनारे बसे शहर, वो भी मैंने पूरा करवा दिया है। जो जो क्वेश्चन अभी तक पूछा जा रहा है मैंने डिटेल से करवाया है पूरा, आ, कम से कम मैंने पच्चीस तीस शहर का नाम लिखवाया है और उसके मतलब नदी के किनारे कौन सा शहर बचा है वो मैंने बताया। अब देखिए ओजोन दिवस सोलह सितंबर को मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कारगिल इक्यावन सौ चालीस पॉइंट के लीडरशिप कौन थे। यहाँ कैंडिडेट ने ऑप्शन नहीं भेजा था, लेकिन मैंने गूगल से सर्च किया तो ये नाम आ रहा था, ठीक है, याद रखिएगा। लेकिन आप लोग ऑप्शन दिए होते तो हो सकता है मैं कुछ हेल्प कर पाऊँ। इसका देखिए कंसोलिडेटेड बजट का दूसरा नाम क्या है, ये पूछा गया था, तो ये क्वेश्चन मुझे भी मैंने ढूंढा लेकिन कहीं मिला नहीं, ठीक है, तो इसको मैं छोड़ दे रहा हूँ। देखिए अगला क्वेश्चन दिया था भारत के दूसरे सी डी एस कौन बने, तो याद रखिएगा लेफ्टिनेंट जनरल अनिल चौहान। तो ये दूसरा सी डी एस पूछ दिया है आपसे, पहला भी सी डी एस पूछ सकता है कि फर्स्ट सी डी एस कौन से, तो विपिन रावत, आप लोगों को याद रखना है, ठीक है।
विपिन रावत पहले सी डी एस थे जिनकी मृत्यु हो गई है, ठीक है। अगला देखिएगा, अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार कब दिया गया था? तो अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार दिया, देखिए स्थापना, नोबेल पुरस्कार का स्थापना उन्नीस सौ अड़सठ में हुई थी और फर्स्ट बार नोबेल पुरस्कार उन्नीस सौ उनहत्तर में दिया गया था। चलिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन देख लीजिएगा। आपको लोगों से मैं बोला हूँ ना कि संस्था से क्वेश्चन बन रहा है, संस्था की स्थापना या संस्था का ये संस्था कहाँ मुख्यालय, ये सभी पूछा जा रहा है। तो विश्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? तो विश्व बैंक का स्थापना देखिए यहाँ पे गलत टाइप हो गया, आप लोग यहाँ पे सही कर लीजिएगा इसको। विश्व बैंक का मैं यहाँ पे बता दे रहा हूँ, विश्व बैंक का जो स्थापना हुआ था उन्नीस सौ पैंतालीस में हुआ था, ठीक है, उन्नीस सौ पैंतालीस में, और इसका मुख्यालय वाशिंगटन डी सी में। यहाँ पे क्वेश्चन आंसर गलत लिखा हुआ है। चलिए आगे का क्वेश्चन बढ़ते हैं। दिया है यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। तो जो विद्युत जनित्र होता है यानी कि जिसे हम लोग जनरेटर बोलते हैं, जनरेटर क्या करता है, जनरेटर विद्युत यांत्रिक ऊर्जा को क्या करता है, ये विद्युत ऊर्जा में बदलता है। जो जनरेटर हमारे घरों पे चलता है वही क्या करता है, यांत्रिक ऊर्जा को यानी कि मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में बदलता है। चलिए यहाँ पे देखिए मैंने आप लोगों को बताया कि इससे क्वेश्चन बन जा रहा है विभिन्न संस्थानों से, राष्ट्रीय संगठन से, तो इसको आप लोगों को याद करना है। चलिए मैं यहाँ पे डिटेल से उसको भी करवा दे रहा हूँ, जो जो क्वेश्चन जहाँ से बन सकते हैं वो मैं पूरा करवा दे रहा हूँ यहाँ पे, तो आप लोग एक एक चीज़ें नोट करिएगा। देखिए पहला आपको पूछ सकता है यू एन ओ यानी कि अंतर्राष्ट्रीय संयुक्त राष्ट्र संघ, U N O United Nation Organisation, इसकी स्थापना आप लोग लिखेंगे उन्नीस सौ पैंतालीस में। पूछ सकता है डायरेक्टली क्वेश्चन, you N O यानी कि संयुक्त राष्ट्रीय संघ की स्थापना कब हुई थी, तो आप लोग उन्नीस सौ पैंतालीस लिखिएगा। और इसका मुख्यालय की बात करें तो न्यूयॉर्क, कहाँ पे, न्यूयॉर्क, न्यूयॉर्क सिटी में है ना। उसके बाद आपसे पूछ सकता है कॉमनवेल्थ गेम से क्वेश्चन पूछा गया था, तो आपसे आगे की शिफ्ट में पूछ सकता है कॉमनवेल्थ, ठीक है, Commonwealth game, Commonwealth game हुआ था तो उसे क्वेश्चन पूछा गया था। तो यहाँ पे कॉमनवेल्थ राष्ट्रमंडल कहाँ पे, कॉमनवेल्थ की स्थापना कब की गई थी, तो उन्नीस सौ इकतीस याद रखिएगा, उन्नीस सौ इकतीस। और कॉमनवेल्थ यानी कि राष्ट्रमंडल का मुख्यालय कहाँ है, तो आप लोग लिखेंगे यू के यानी कि लंदन में है इसका, ठीक है। उसके बाद आपसे वर्ल्ड बैंक पूछ लिया, आज के आज जो पेपर एनालिसिस कर रहे थे तो उसमें वर्ल्ड बैंक पूछा था, लेकिन आपसे अगला क्या पूछ सकता है, I am F, ठीक है, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष जिसे बोलते हैं, इसकी स्थापना पूछ सकता है, तो याद रखिएगा उन्नीस सौ पैंतालीस। और I am F की जो ओ, क्या बोलते हैं कि इसका मुख्यालय कहाँ है, तो वाशिंगटन डी सी याद रखिएगा, वाशिंगटन डी सी, वाशिंगटन डी सी। चलिए तो I am F का वाशिंगटन डी सी हो गया और वर्ल्ड बैंक का भी वाशिंगटन डी सी ही हो जाएगा। चलिए आगे आपसे पूछ सकता है, यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट है मैं वही बस आप लोगों से करा रहा हूँ, I L O, I L O यानी कि इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, ये ये पूछ सकता है, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन, इसकी स्थापना कब हुई थी? तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था। और इसका मुख्यालय पूछ सकता है तो आप लोग याद रखिएगा जेनेवा इसका मुख्यालय है, जेनेवा, ठीक है, जेनेवा इसका मुख्यालय है। उसका I L O के बाद आपसे पूछ सकता है नाटो, नाटो भी एकदम चर्चा में रहता है हमेशा, तो नाटो की स्थापना पूछ सकता है, ठीक है। नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनचास में हुआ था और इसका मुख्यालय कहाँ है? ब्रुसेल्स में। कहाँ पे? ब्रुसेल्स। तो ये आप लोग नोट कर लीजिए। चलिए आगे अन्य जो इंपॉर्टेंट है उनको भी हम लोग नोट कर ले रहे हैं। देखिए मैं यहाँ पे और भी लिख रहा हूँ, नाटो मैंने करवा दिया। उसके बाद आपसे पूछ सकता है सार्क, ठीक है, S A A R C, South Asian Association, ऐसे इसका नाम है। रुकिए मैं बता दे रहा हूँ नाम फुल फॉर्म यहाँ पे। तो सार्क का पूछ सकता है, सार्क यहाँ पे लिखिएगा। सार्क का फुल फॉर्म क्या होता है तो नोट करिएगा, South Asian South Asian Association for Regional Cooperation, ठीक है। अब सार्क का यहाँ पे आप लोगों से क्या पूछ सकता है, एक मिनट मैं इसको काट दूं, किसी का कॉल आ रहा है, मुझे समझ में चीज़ें नहीं आ रही है कि मैं फ्लाइट मोड में यहाँ पे देखिए ऑलरेडी मैं डाला हुआ हूँ, फिर भी लोगों का कॉल आ जा रहा है, मुझे समझ में नहीं आ रहा। कल भी ऐसा हो रहा था लेकिन मेरा फ्लाइट मोड में। चलिए, तो सार्क का मैंने तो बता दिया आप लोगों को, सार्क का फुल फॉर्म मैंने बता दिया आप लोगों को। अब देखिए सार्क का यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ SAARC, S A A R C, full form याद रखिए। उसके बाद इसकी स्थापना पूछ रहा है तो उन्नीस सौ पचासी में इसकी स्थापना हुई थी। और इसका मुख्यालय पूछेंगे तो काठमांडू, कहाँ पे है? काठमांडू। काठमांडू कहाँ है? नेपाल में, काठमांडू, ठीक है, ये याद रख लीजिएगा, सार्क का हो गया। उसके बाद आपसे पूछ सकता है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय I C J, international court justice, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ पे, तो ये इसकी स्थापना कब हुई थी तो लिख लीजिएगा उन्नीस सौ उन्नीस सौ पैंतालीस में इसकी स्थापना हुआ था, ठीक है। उसके बाद अगर इसका पूछेगा कि इसका मतलब मुख्यालय कहाँ पे, तो हेग, हेग में है। हेग कहाँ है? नीदरलैंड में। उसके बाद अगला देखिए आपसे डब्ल्यू एच ओ यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन से पूछ सकता है, तो वर्ल्ड हेल्थ की ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना कब हुई थी तो इसको याद रखिएगा उन्नीस सौ अड़तालीस में। और इसकी जो मुख्यालय है वो कहाँ पे, तो ये कहाँ पे, जिनेवा में। ये भी आपको याद रखना है, डब्ल्यू एच ओ को पूछ सकता है। अब आइए अगला ब्रिक्स से आपका पूछ सकता है, ब्रिक्स, ठीक है। तो ब्रिक्स का मुख्य पहले तो देख लीजिए ब्रिक्स का स्थापना कब हुआ था, दो हज़ार नौ में हुआ था। और इसका जो ब्रिक्स का मुख्यालय है वो कहाँ पे है? संघाई में, चीन में है, संघाई चीन में, ठीक है, संघाई चीन। अगला आपसे पूछ सकता है यहाँ पे ओपेक का पूछ सकता है, ओपेक, ठीक है। ओपेक का स्थापना कब हुआ था? उन्नीस सौ साठ में हुआ था और इसका मुख्यालय कहाँ पे? वियना ऑस्ट्रिया में है, ठीक है। उसके अलावा जो भी इंपॉर्टेंट है वो मैं और भी देख लेता हूँ, बता दे रहा हूँ आप लोगों से। आगे देखिए, यहाँ पे आप लोगों से क्वेश्चन जो पूछ सकता है वो डब्ल्यू टी ओ का पूछ सकता है, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ था और इसका मुख्यालय कहाँ पे है? जेनेवा में है, ठीक है। कहाँ पे ये पूछ सकता है आप लोगों से, याद कर लीजिएगा इसको। उसके बाद आपसे पूछ सकता है यहाँ पे N D B, N D B New Development Bank, N D B New Development Bank, यानी कि यहाँ पे इसकी स्थापना कब हुई थी? दो हज़ार चौदह में और इसका मुख्यालय कहाँ है? संघाई में, यानी कि चीन में। संघाई कहाँ पे? चीन में। संघाई ब्रैकेट में चीन कर लीजिएगा। तो इस प्रकार मैंने आप लोगों को क्या किया, प्रमुख जो यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय संस्था है उनको मैंने करवाया और उसकी स्थापना कब हुई वो भी मैंने करवा दिया और साथ में मुख्यालय कहाँ है वो भी मैंने करवा दिया। चलिए आगे का क्वेश्चन मैंने करवा दिया है, अब यहाँ से देखते हैं। ये साइंस का क्वेश्चन है, दिया है कि पास्कल किसका मात्रक है, तो पास्कल दाब का मात्रक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, चंदावर का युद्ध कब हुआ था? तो चंदावर का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में हुआ था, याद रखिएगा। अगर मान लीजिए कि ये क्वेश्चन पूछा है चंदावर का, तो इससे ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है किसके किसके बीच हुआ था, ये आप लोगों को याद रखना है। तो ये याद रखिएगा, गोरी हो गया, गोरी और जयचंद, जयचंद, ठीक है, जयचंद्र के बीच ये युद्ध हुआ था ग्यारह सौ चौरानवे। अगला क्वेश्चन देखिएगा, चंदेरी का युद्ध पूछा है, तो चंदेरी का युद्ध कब हुआ था? तो देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी देख लीजिएगा। चंदेरी का युद्ध पंद्रह सौ अट्ठाईस में हुआ था। कब हुआ था? उनतीस जनवरी को, उनतीस जनवरी पंद्रह सौ अट्ठाईस को। किसके किस वजह से लड़ा गया था? तो बाबर थे, ठीक है, बाबर और किनके बीच? तो राजपूतों के बीच। बाबर और राजपूत दोनों के बीच हुआ था कौन सा युद्ध? चंदेरी का युद्ध। चलिए आगे देखते हैं, बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे? कर्नाटक में। तो देखिए जितने भी राष्ट्रीय उद्यान है आपको याद करना है। चलिए हम कुछ इंपॉर्टेंट राष्ट्रीय उद्यान के बारे में बता देते हैं। तो यहाँ पे नोट करेंगे आप लोग, सबसे पहले यहाँ पे राष्ट्रीय बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे? कर्नाटक में। ऐसे ही कान्हा राष्ट्रीय उद्यान पूछ सकता है, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है, मैं यहाँ पे थोड़ा साठ में लिख रहा हूँ राष्ट्रीय उद्यान। ये कहाँ पे है राष्ट्रीय उद्यान? ये मध्य प्रदेश में। कहाँ पे? मध्य प्रदेश में। ऐसे ही आप लोगों से पूछ सकता है माधव राष्ट्रीय उद्यान, माधव राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है, राष्ट्रीय उद्यान ये भी मध्य प्रदेश में है, ठीक है, ये भी मध्य प्रदेश में है। जो उसके बाद आपसे पन्ना राष्ट्रीय उद्यान पूछ सकता है, पन्ना भी, पन्ना भी कहाँ पे है? पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, ये भी मध्य प्रदेश में, कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में, एम पी में ही है, ठीक है। उसके बाद पन्ना के बाद आपसे पूछ सकता है सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान, सतपुड़ा, ये भी कहाँ है? सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान, ये भी मध्य प्रदेश में है, ठीक है। उसके बाद देखिए, उसके बाद सतपुड़ा के बाद आपसे पूछ सकता है कूनो राष्ट्रीय उद्यान, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। कूनो राष्ट्रीय उद्यान क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि यहाँ पे चीते लाए गए थे अदर देश से। तो चलिए यहाँ पे लिख लीजिए कूनो राष्ट्रीय उद्यान, ये कहाँ पे है? तो ये भी मध्य प्रदेश में है, कूनो राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। उसके बाद पेंच राष्ट्रीय उद्यान पूछ सकता है आपसे, पेंच, पेंच राष्ट्रीय उद्यान ये कहाँ पे है? तो पेंच राष्ट्रीय उद्यान महाराष्ट्र में है, ठीक है। कहाँ पे? महाराष्ट्र में पेंच। उसके बाद आपसे पूछ सकता है बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान, अभी पूछा है बांदीपुर राष्ट्रीय कर्नाटक, ये इंपॉर्टेंट था। उसके बाद आपसे पूछ सकता है हरि पेरियार राष्ट्रीय उद्यान, इंपॉर्टेंट है पेरियार वाला भी, ठीक है। ये भी एग्जाम में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, पेरियार राष्ट्रीय उद्यान, पेरियार राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। ये कहाँ पे है? तो केरल में, याद रखिएगा कहाँ पे? केरल, ठीक है। इसको मैं मिटा दे रहा हूँ। फिर अगला कुछ और भी इम्पोर्टेंट है जिनको आप लोग को देख लेना है, जैसे बोल देगा आपको यहाँ इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है, पूछ दिया इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उद्यान पूछ दिया, तो इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? तो ये तमिलनाडु में है। कहाँ पे है? तमिलनाडु, तमिलनाडु, याद रखिएगा। उससे और भी पूछ सकता है, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय उद्यान इंपॉर्टेंट है, पूछा हुआ क्वेश्चन है। उसके बाद आपसे पूछ सकता है Jim Corbett national park, Jim Corbett national park यानी कि राष्ट्रीय उद्यान, ये कहाँ पे है? तो जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान ये उत्तराखंड में है। कहाँ पे? उत्तराखंड, ठीक है। उसके बाद नंदा नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान नेशनल पार्क, राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? ठीक है, तो नंदा देवी भी कहाँ पे? उत्तराखंड में है। फिर उससे आपको उत्तराखंड में और एक है गंगोत्री, गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान नेशनल पार्क में बोल दे रहा हूँ। तो गंगोत्री कहाँ पे भी है? गंगोत्री नेशनल पार्क, ये भी उत्तराखंड में है, याद रखिएगा। उसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट देखिए यहाँ पे सुंदरवन राष्ट्रीय उद्यान पूछ सकता है, सुंदरवन सुंदरवन नेशनल पार्क यानी राष्ट्रीय उद्यान, ये कहाँ पे? तो ये वेस्ट बंगाल में है। कहाँ पे? वेस्ट बंगाल में, यानी पश्चिम बंगाल में है। उसके बाद आपसे यहाँ पे सब पूछ सकता है जल्दापारा राष्ट्रीय उद्यान, ये भी इंपॉर्टेंट है जो कि पश्चिम बंगाल में ही है। जल्दापारा जल्दापारा नेशनल पार्क राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो ये भी वेस्ट बंगाल यानी कि पश्चिम बंगाल में ही है, ठीक है। उसके बाद आपसे पूछ सकता है थार राष्ट्रीय उद्यान, कौन सा? थार राष्ट्रीय उद्यान नेशनल पार्क, ये भी कहाँ पे? थार राष्ट्रीय उद्यान ये राजस्थान में है। कहाँ पे? राजस्थान, राजस्थान, ठीक है। तो इतना आप लोग नोट करिएगा। चलिए आगे चलते हैं। दिया है उत्तर भारत का लोक नृत्य क्या है, तो देखिए यहाँ लोक नृत्य से भी क्वेश्चन बन रहा है, तो ये कथक है। और देखिए नदी से तो हर शिफ्ट में क्वेश्चन बन रहा है। और मैंने अगर आपने पंद्रह मार्च थर्ड शिफ्ट की वीडियो नहीं देखा है तो देख लीजिएगा, पंद्रह मार्च, ठीक है, पंद्रह मार्च दो हज़ार तेईस में जो थर्ड शिफ्ट का मैंने कराया है उसमें मैंने डिटेल से नदी के किनारे बसे शहर को बताया है। तो भीमा नदी किस नदी की सहायक नदी पूछा है, तो सहायक नदी भी मैंने करवा दिया है, कृष्णा नदी के किनारे है। और सबसे इंपॉर्टेंट है, हर शिफ्ट में लगभग लगभग देखने को मिला है कि कौन सी नदी के किनारे कौन सा शहर बसा हुआ है, तो ये आप लोग पूरी तैयारी करके जाए। तो मुझे उम्मीद है, देखिए अब ये इसके आगे यहाँ पे क्वेश्चन नहीं है, यहाँ पे ये पीडीएफ देखिए, ये पीडीएफ बना हुआ है ना, ये पीडीएफ है, तो ये पीडीएफ आपको मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम चैनल से फ्री में, इसके लिए कोई रुपए नहीं लग रहा है। और साथ में यहाँ पे लिंक पीडीएफ में मिल जाएगा, अदर दिन का जो भी एग्जाम हुआ है उन सभी का लिंक आपको मिल जाएगा, बस उस पर क्लिक करेंगे तो खुल जाएगा। पीडीएफ पे ही क्लिक करेंगे, जैसे यहाँ पे देखिए पंद्रह मार्च सेकेंड शिफ्ट, पंद्रह मार्च थर्ड शिफ्ट, ठीक है, उसके बाद पंद्रह मार्च फर्स्ट शिफ्ट, फिर चौदह मार्च थर्ड शिफ्ट, चौदह मार्च सेकेंड, चौदह मार्च फर्स्ट शिफ्ट, तेरह मार्च सेकेंड, तेरह मार्च फर्स्ट शिफ्ट। ऐसे आप लोगों को पूरा यहाँ पे क्वेश्चन मिल जाएगा, पीडीएफ भी मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल अवश्य ज्वाइन कर लीजिएगा और ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। आज के लिए वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video guys, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।